Hello everyone, welcome to goforagriculture. तो आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे कि Insects का जो माउथ पार्ट होता है, जो कि हमने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा है, यानी लेक्चर नंबर सिक्स में, उसके मॉडिफिकेशंस के बारे में। तो डिफरेंट Insects में जो इसका मॉडिफिकेशन है वो उनके फीडिंग हैबिट की वजह से है। तो आज के लेक्चर में जो हम टॉपिक्स कवर करने वाले हैं वो है डिफरेंट mouthparts के मॉडिफिकेशन, यानी अगर हम स्टार्टिंग से देखें तो हम टोटल इसमें पढ़ेंगे total seven type of mouthparts के बारे में। जैसे फर्स्ट है बाइटिंग एंड chewing type, जो कि हम नॉर्मल कॉकरोच एंड ग्रासहॉपर में देखते हैं। दूसरा chewing and laping type, honey bee का mouth part. Pursing and sucking type यानी मॉस्किटोज, sponging type यानी हाउस फ्लाइज के केस में, siphoning type बटरफ्लाइज के केस में, mask type ड्रैगन फ्लाइज के बच्चे यानी नेट्स के केस में, और degenerate type यानी मैगॉट्स के केस में। तो चलिए पढ़ते हैं एक एक को इन डिटेल में। जो फर्स्ट टाइप है वो है हमारा बाइटिंग एंड chewing type. ये जो सबसे पहला टाइप ऑफ माउथ पार्ट है आ, वो पाया जाता है कॉकरोच और ग्रासहॉपर में। इनका जो माउथ पार्ट होता है वो आ, बहुत प्रिमिटिव टाइप है, यानी सबसे पहले Insects में इन्हीं टाइप का माउथ पार्ट को देखा गया था। ठीक है, इस माउथ पार्ट के बारे में हमने स्टार्टिंग में यानी लेक्चर नंबर सिक्स में ही पढ़ लिया है, तो इसको डिटेल में नहीं जाते हुए मैं बस इनके पार्ट्स के बारे में बता देता हूँ। फर्स्ट वन है वो है लैब्रम यानी अपर लिप। सेकंड है मैंडिबल्स यानी जिसको हम जॉज कहते हैं। थर्ड है मैक्सिला जो कि पेयर्ड स्ट्रक्चर होता है और उनमें सेगमेंटेड पैल्प्स पाए जाते हैं, यानी सेंसरी हेयर्स भी पाए जाते हैं इसमें। फोर्थ है लैबियम जिसको हम लोअर लिप कहते हैं, और ये मिलके इंसेक्ट का माउथ कैविटी बनाता है, जिसके फ्लोर पे एक स्ट्रक्चर पाया जाता है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, हाइपोफेरिंग्स, यानी tongue like structure in the floor of mouth. ठीक है, तो इसके बारे में हमने डिटेल पहले ही पढ़ लिया है। जो हमारा second type of mouth part है वो है chewing and laping type. तो ये इंपॉर्टेंट पहले इसका एग्जांपल है कि ये हनी बी में पाया जाता है, और इनमें जो ये चार जो पार्ट है ना, बेसिकली मैंने बताया था कि किसी भी Insects में ये चार labrum, mandible, maxilla and labium, ये चार पाए जाते हैं। तो डिफरेंट Insects में इन्हीं का मॉडिफिकेशन हो जाता है, किसी में कोई रूडिमेंट्री फॉर्म में रह जाता है, कोई किसी में ज़्यादा इलोंगेट कर जाता है। तो वैसे ही जो chewing and laping type है, इसमें क्या होता है कि जो लैब्रम है और मैंडिबल है वो बाइटिंग एंड chewing type का ही क्या है, मॉडिफिकेशन है, लेकिन इसमें मैंडिबल्स जो होते हैं वो ब्लंट होते हैं। ठीक है, और इनमें दांत नहीं होता है। ठीक है, दांत कहने का क्या मतलब है कि जो स्क्लेरिट्स हैं वो क्या हो जाते हैं, पॉइंटेड पॉइंटेड फॉर्म पॉइंट बना लेते हैं, यानी जो मैंडिबल्स हैं वो शार्प हो जाते हैं, लेकिन जो हनी बी का केस है उसमें ये चीज़ें नहीं होती हैं। ठीक है, सेकंड पॉइंट है they are useful to crush and shape wax for comb building. ठीक है, ingest the pollen grains and other manipulative functions, यानी जो इनमें जो इनका फंक्शन है मैंडिबल्स का वो क्या है, वो क्रश करता है यूज़फुल चीज़ें को, चीज़ों को, जो उनका हनी कॉम्ब होता है उसको शेप देने में, और पॉलिन जो है डिफरेंट जो नेक्टर्स को वो करते हैं तो साथ साथ पॉलिन आ, आ जाता है, उनको भी क्या करता है, डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है, ठीक है। और इसका जो लास्ट पॉइंट है, a smaller circular spoon shaped lobe called spoon और bouton which is useful to lick the nectar. मतलब जो नेक्टर को लिक करने में हेल्प करता है वो उस पार्ट को हम क्या कहते हैं, स्पून कहते हैं। यहाँ पे मैंने इसके माउथ पार्ट का इमेज दिया हुआ है, डायग्राम दिया हुआ है, आप देख सकते हैं इसमें कि डिफरेंट डिफरेंट जो उनमें जो माउथ पार्ट्स हैं वो कैसे कैसे मॉडिफाइड हैं, ठीक है। जैसे हम यहाँ मैक्सिला को देख सकते हैं, प्रोबोसिस, यहाँ पे एक प्रोबोसिस एक वर्ड है जिसका मतलब क्या होता है, प्रोबोसिस वो पार्ट हुआ माउथ का जो कि इलोंगेट हो जाता है सकिंग के लिए, यानी कह सकते हैं इलोंगेटेड सकिंग माउथ पार्ट, ठीक है, जो कि किसी किसी इंसेक्ट्स में क्या होता है, फ्लेक्सिबल होता है। जैसे हम आगे पढ़ेंगे तो बटरफ्लाइज के केस में देखेंगे इस चीज़ को, ठीक है। हमारा जो नेक्स्ट है वो है पर्सिंग एंड सकिंग टाइप। ये जो होता है फीमेल मॉस्क्यूटोज में या फिर बग्स में पाया जाता है, ठीक है। मेल में इसलिए नहीं होता है कि मेल का जो फीडिंग हैबिट है वो डिफरेंट है, ठीक है, मतलब वो एनिमल टिश्यूज़ को पर्स नहीं करते हैं, जो फीमेल है वही सिर्फ ब्लड को सक करती हैं, तो उनके मॉडिफिकेशंस के बारे में हम देखेंगे, ठीक है। तो mouth part of female mosquito consist of an elongate labium which is group forming a gutter which encloses six stylets. For example जो हो गया पहले तो फीमेल मॉस्किटो, और इसमें याद रखना है क्या कि इनका जो माउथ पार्ट है उसमें छः स्टाइलेट्स होते हैं, ठीक है। लास्ट लेक्चर में मैंने बताया है स्टाइलेट्स क्या होते हैं, स्टाइलेट्स जो होते हैं पर्सिंग ऑर्गन होते हैं, यानी वो टिश्यू को पर्स करने में हेल्प करते हैं, ठीक है। The stylets are compose of labrum epipharynx, यानी ये क्या है, एक पार्ट है जो कि इन दोनों पार्ट से मिलके बना हुआ है, ठीक है, लैब, लैब्रम एपीफेरिंग्स, ठीक है। और इनमें जो होता है ये दोनों मिलके क्या करते हैं, फूड कैनाल का फॉर्मेशन करते हैं। जो हाइपोफेरिंग्स होता है वो सैलिवरी कैनाल का फंक्शन मतलब उसको बनाता है, ठीक है। Two maxilla and two mandibles, कहने का मतलब ये है कि जो लैब्रम एपीफेरिंग्स है और हाइपोफेरिंग्स है और दो मैक्सिला है और दो मैंडिबल्स है, ये सारे मिलके दो ट्यूब्स का फॉर्मेशन करते हैं, पहला फूड कैनाल, दूसरा सैलिवरी कैनाल, ठीक है। Both the ends of maxillary stylets and mandibular stylets are saw like and suited piercing flesh, ठीक है। ये फ्लेश को क्या करने में हेल्प करता है, पर्स करने में हेल्प करता है। The stylets are inserted into host, host skin by strong downward and up forward thrust of body, ठीक है। Both mandibles and maxilla are reduced in males and they feed on plant nectar and juices of decaying fruits, ठीक है। इसमें हम अगला डायग्राम देखते हैं इसका। ये जो फर्स्ट डायग्राम है वो मैंने दिखाया है कि जनरल मॉस्किटो का जो ये पार्ट है, ये वाला, इसी को हम क्या कहते हैं, स्टाइलेट कहते हैं। तो स्टाइलेट यहाँ पे एक तो ये से बहुत चौड़ा सा दिख रहा है, बहुत बड़ा सा दिख रहा है, लेकिन इसमें क्या होता है, टोटल ये फीमेल में छः स्टाइलेट्स होते हैं, ठीक है। और यहाँ पे मैंने इसका जो इनलार्ज व्यू है वो दिखाया है। क्लाइपियस यानी एक हेड स्क्लेरिट का पार्ट हो गया, दूसरा यहाँ पे मैक्सिलरी पैल्प, ठीक है, पैल्प मतलब क्या बताया था, जो सेंसरी हेयर्स जिस पे निकले होते हैं, ठीक है। एंटीना जो कि वो भी सेंस में हेल्प करता है। और यहाँ पे क्या है, पर्सिंग स्टाइलेट, ये जो दिखाया हुआ है ये क्या है, वही स्टाइलेट है, ठीक है। और आगे में क्या होता है, इसका लैबियम होता है, यानी लोअर लिप, ठीक है। नेक्स्ट जो है हमारा sponging type. Sponging मीन्स क्या हो गया, स्पॉन्ज यानी किसी को, किसी चीज़ को क्या करना, आ, मतलब उठा, मतलब सक कर जाना, उठा लेना, ठीक है। स्पॉन्ज जैसे क्या करता है, वाटर को रिटेन करता है, वैसे इनका माउथ पार्ट क्या होता है, आ, किसी भी लिक्विड फूड को क्या कर देता है, पैड्स के हेल्प से उसको क्या कर लेता है, सक कर लेता है, ठीक है। For example house fly. The proboscis is fleshy. Proboscis मैंने अभी जस्ट क्या बताया था, इलोंगेटेड सकिंग माउथ पार्ट, ठीक है। तो जो प्रोबोसिस होता है फ्लेसी होता है, एल्बो शेप्ड होता है, रिटेक्टाइल होता है and project downward from the head. ये हेड से कैसा होता है, नीचे की तरफ होता है 90 डिग्री पे। The proboscis consist of labium which is grouped on its anterior surface, ठीक है। मतलब जो लैबियम है वो कहाँ पे है, उसके एंटीरियर माउथ के जो एंटीरियर सरफेस है वहाँ पे होता है। है वो है within this groove lie a labrum epipharynx and cylinder hypopharynx. मतलब ये दोनों फिर यहाँ पे जैसे मैंने लास्ट अभी जस्ट बताया, ये दोनों मिलकर दो कैनाल्स का फॉर्मेशन करते हैं, पहला फूड कैनाल और दूसरा क्या है, सैलिवरी कैनाल, ठीक है। इनमें क्या होता है, मैंडिबल्स एब्सेंट होता है। इंपॉर्टेंट बात इसमें क्या है कि इस तरह के जो Insects होते हैं, यानी जैसे हाउस फ्लाई, वो सॉलिड फूड के ऊपर अपने क्या करते हैं, सलाइवा को क्या करते हैं, थ्रो करते हैं, जिससे वो फूड क्या हो जाता है, उनके इंजाइम्स की वजह से वो डिजॉल्व होकर लिक्विड फॉर्म में आ जाता है, तब उसको क्या करते हैं, आ, सक कर जाते हैं, ठीक है। End of the proboscis is enlarged, sponge like and two lobed which acts as suction pad. मैंने अभी जस्ट बताया कि सक्शन की तरह क्या कर लेते हैं, उनका जो लास्ट एंड होता है माउथ का वो क्या हो जाता है, क्या करता है, एज अ सक्शन काम करता है और फूड को यानी लिक्विड फूड को क्या कर जाता है, वो उठा लेता है वहाँ से। These insects often spit enzyme containing saliva onto the solid food to liquefy them, जैसे मैंने कि अभी बताया। हमारा नेक्स्ट टाइप जो है वो है siphoning type. Siphoning type किसमें पाया जाता है, जैसे मॉथ्स और बटरफ्लाइज के केस में। मॉथ, जैसे मॉथ्स मतलब क्या हो गया, हमने देखा होगा जैसे छोटे छोटे कीड़े होते हैं वाइट कलर में, वो क्या कहलाते हैं, मॉथ्स कहलाते हैं। बटरफ्लाइज तो हमने देखा ही है। Mouth part consist of elongated sucking tube और प्रोबोसिस, ठीक है। यहाँ पे प्रोबोसिस का मीनिंग क्लियर हो गया, elongated sucking tube. It is form by two greatly elongated glia और मैक्सिला, और ग्ली ऑफ मैक्सिला, ठीक है। ग्ली ऑफ मैक्सिला कहने का मतलब क्या है कि ये मैक्सिला का ही अपेंडेजेस है, मतलब ग्ली जो है वो क्या है, मैक्सिला का एक अपेंडेज है, मतलब जो एक्सटेंशन होता है मैक्सिला का उसी को हम ग्ली कहते हैं, which are zip together by interlocking spines and hooks. Okay, the proboscis is coiled up like watch spring and kept beneath the head when it is not in use. कहने का मतलब क्या है, जो प्रोबोसिस है हमेशा वो उसको तो फूड मिलेगा नहीं, मतलब हर जगह तो उसको फूड मिल नहीं रहा है, नेक्टर नहीं मिल रहा है, तो जब उसका फंक्शन नहीं होता है तो क्या हो जाता है, रोल आउट हो जाता है और वो अपने आप को कॉयल करके एज ए स्प्रिंग अपने माउथ के पास रख लेता है प्रोबोसिस को।
By pumping of blood into glee the proboscis is extended. और जब उसे फूड दिखता है, जब उसे फूड सक करना होता है तो उसमें क्या होता है, ब्लड फ्लो यानी जो उनका हीमोलिम्फ होता है वो उसका फ्लो बढ़ जाता है और जिसके वजह से ये प्रोबोसिस एक्सटेंड कर जाता है। The other mouth part are reduced, ठीक है, यानी जैसे लैब्रम, मैंडिबल्स और जो भी इसके पार्ट हैं वो क्या होते हैं, रिड्यूस्ड होते हैं, ठीक है, क्योंकि जो मेन पार्ट है इसका कौन सा है, जो इलोंगेटेड प्रोबोसिस है, प्रोबोसिस किसका पार्ट है, प्रोबोसिस किसका पार्ट है, मैक्सिला का, ठीक है, यानी ग्ली का, ठीक है। और इसमें मैंने जैसे बताया कि the other mouth part are reduced और absent except the labial palpi and other maxillary palpi, ठीक है। पैल्पी मीन्स क्या, पैल्प्स। मैंने बताया कि जो मैक्सिला होता है और ये लैबियम होता है, दोनों पे क्या पाया जाता है, हमारा पैल्प पाया जाता है, ठीक है। जैसे ये डायग्राम में हम देख सकते हैं इसको। ये जो प्रोबोसिस है ट्यूबुलर स्ट्रक्चर, ठीक है, ये किसका एक्सटेंशन होता है, मैक्सिला का होता है, ठीक है। और मैक्सिला में का भी जो एक्सटेंशन है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ग्ली कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा मास्क टाइप। मास्क टाइप क्या है ये हम देखेंगे। जैसे हमने देखा होगा कि जो ड्रैगन फ्लाइज होती हैं, ड्रैगन फ्लाइज के जो बच्चे होते हैं जिनको हम नाइट्स कहते हैं, एन ए आई डी एस, ठीक है, उनमें ये पाया जाता है। तो ये क्या है, modified biting and chewing type है, यानी इनका ये माउथ पार्ट कैसा होता है, जैसे हमने फर्स्ट वाला पढ़ा है, ठीक है, जैसे कॉकरोच में, ठीक है। Labrum, mandibles, maxilla, hypopharynx are typically developed as in biting type of mouth parts, ठीक है। Labium in the nymph this organ is modified for prehensile purpose. Prehensile मतलब क्या होता है, टंगने के लिए या फिर किसी चीज़ को होल्ड करने के लिए, and is known as mask. The prementum and postmentum are markedly lengthened. The lingua is undivided and represented by a median lobe which is fused with the prementum. The labial palps are modified to form a lateral lobes, each of which carries on its other side two movable hook. These hook helps uh, in catching the prey. कहने का मतलब क्या है कि जो नाइट्स होते हैं, जो बच्चे होते हैं, वो इनका जो माउथ पार्ट होता है तो बाइटिंग एंड chewing type होता ही है। ऊपर से जो इनके मॉडिफिकेशंस हैं, यानी जो लैब्रम, मैंडिबल, मैक्सिला और लैबियम है, इनके जो मॉडिफिकेशंस है ये उस टाइप से हैं कि ये और किसी तरीके से प्रे को कैच नहीं कर सकते। तो ये माउथ का पार्ट इनका डिफरेंट टाइप से क्या है, मॉडिफाइड है कि ताकि एज ए हुक के फॉर्म में कुछ माउथ पार्ट प्रेजेंट है, ताकि वो अपने प्रे को क्या कर पाए, पकड़ पाए। जैसे मैंने एग्जाम्पल बता दिया ड्रैगन फ्लाई नाइट्स, ये रहा इसका इमेज या फिर डायग्राम, हम इसमें देख सकते हैं, ठीक है। और जो लास्ट है वो है degenerate type. ये पाया जाता है मैगॉट्स के केस में। मैगॉट्स मतलब क्या हो गया, जैसे हाउस फ्लाइज के जो बच्चे होते हैं उनको हम क्या कहते हैं, मैगॉट्स कहते हैं, जो एग से जस्ट निकले हुए होते हैं। तो मैगॉट्स का जो माउथ पार्ट होता है वो बहुत ही डेवलप नहीं है, बहुत कम डेवलप्ड है, क्योंकि जो मैगॉट्स का जो हेड भी होता है वो भी क्या होता है, कंप्लीटली डेवलप नहीं हुआ रहता है। तो इन मैगॉट्स है definite head is always absent. जो डेफिनेट हम जैसे इंसेक्ट का पढ़ते थे कि हेड थोरैक्स एंड एब्डोमेन होता है, तो वैसे इनमें हेड जो पार्ट है वो डेफिनेट नहीं होता है। The mouth part are highly reduced and are represented by only one और टू माउथ स्पाइंस और हुक्स। मतलब इनमें सिर्फ क्या होता है, दो हुक ही प्रेजेंट होता है, यानी इनमें लैब्रम मैंडिबल और लैबियम ये अलग से डिफरेंशिएटेड नहीं होते। हाइपोफेरिंग्स क्लाइपियस यानी क्या, स्क्लेरिट हो गया, हेड का जो स्क्लेरिट है, and associated sclerites of the head form upper pharyngeal skeleton और hypopharyngeal sclerite around the beginning of the alimentary canal. इसका मतलब क्या हुआ, जो हाइपोफेरिंग्स है या फिर जो स्क्लेरिट्स है और जो उसके साथ साथ वाले जो स्क्लेरिट्स हैं वो आ, इस मैगॉट्स के क्या कहता है कि एलिमेंट्री कैनाल का जो ऊपर वाला पार्ट है उसको फॉर्म करता है। तो I hope ये लेक्चर कंप्लीट हो गया होगा, सबको समझ में आ गया होगा। अगर किसी को दिक्कत है तो वो मेरे Instagram channel goforagriculture पे मुझसे पूछ सकता है या फिर कमेंट सेक्शन में पूछ लो। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो subscribe to my channel goforagriculture. और किसी को भी इस वीडियो की पीपीटी या फिर पीडीएफ चाहिए वो नीचे दिए गए वेबसाइट यानी लिंक से डाउनलोड कर सकता है। टिल then stay tuned, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.